हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल Bansidhar Fashion Point में। आज हम बात करना है अम्ब्रेला मशीन और साथ में हाफ राउंड मशीन, इन दोनों का देंगे कंपैरिजन कि दोनों में क्या समानता है और क्या अलग-अलग बात है। तो सबसे पहली बात आ जाती है हमारी अम्ब्रेला मशीन जो कि कुछ इस तरीके की रहती है, और जो हमारी आ जाती है दूसरी हाफ राउंड मशीन जो कि इस तरीके रहती है। हाफ राउंड मशीन में जो आता है, मतलब जो ये हाफ राउंड मशीन है, इसमें जो शटर आता है वो हाफ शटर आता है, इसमें आता है फुल शटर आता है। इसकी सिलाई और इसकी सिलाई दोनों में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। हाफ राउंड मशीन की जो सिलाई आती है, जैसे कि जो ये देख रहे हैं आप हाफ राउंड मशीन, इसकी जो सिलाई है ये बिल्कुल बकवास सिलाई आती है। दिखने की तो अच्छी रहती है मगर कोई पक्कापन नहीं आता है। और जो ये फुल राउंड मशीन है, इसकी जो सिलाई है ये बहुत ही अच्छी आती है। तो हम जान लेते हैं कि हमें इसमें सिलाई मारने में इतनी अगर तो भी सिलाई मारना रही तो उसमें कितना टाइम लगेगा, इसमें इतनी सिलाई मारना रहेगी तो कितना टाइम लगेगा। जैसे कि इसमें अगर 10 सेकंड लग रहे हैं हमें इतनी सिलाई मारने के लिए, तो इसमें उसका हाफ हो जाएगा और सिलाई भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी आएगी। और ये मशीन लॉन्ग टर्म के लिए है और ये कम टाइम के लिए है, मतलब जो कि ये अगर ज़्यादा यूज़ नहीं करते हैं तो उनके लिए ठीक है, और आप ज़्यादा ही काम करते हो, काम आपका रहता ही है, तो ये मशीन आपके लिए बहुत अच्छी रहने वाली है। दूसरी बात कर लेते हैं कि इसकी जो सिलाई है वो बहुत अच्छी आती है, टिपदार सिलाई आती है, और इसकी जो सिलाई है जालीदार सिलाई आती है। ये कुछ दिन तक के तो अच्छी चलती है, मगर इस मशीन में हमेशा ही अच्छी चलती है। ये 4 से 5 साल तक के इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती है और इसमें 6 महीने से प्रॉब्लम चालू हो जाती है। और दूसरी बात ये आ जाती है, सबसे मेन बात ये आ जाती है कि इसके रेट थोड़े से ज़्यादा होते हैं और इसके रेट कम होते हैं। अगर ये मशीन आपको 7 से 8 हज़ार रुपये की पड़ रही है तो ये 4 से 5 हज़ार रुपये की पड़ेगी। इसमें इस तरीके का हैंडल होता है, तो हैंडल से तो नहीं चलाना चाहिए, हाथ ख़राब हो जाएगा, शोल्डर दुखना चालू हो जाएगा। और इसमें डायरेक्ट आता है मोटर लगा लो, इसमें भी मोटर लगा सकते हैं। अगर आपके घर में बच्चे हैं छोटे-छोटे, अगर वो पढ़ाई करते हैं तो ये मशीन आपके लिए बहुत अच्छी रहेगी। और अगर आपके घर में कोई नहीं है तो उसके लिए ये लगा लो, क्योंकि आपके बाजू वालों को पता चलना चाहिए कि आप काम कर रहे हो सिलाई का। तो ये मशीन लगाओगे तो बाजू वालों को पता चल जाएगा कि आप सिलाई का काम कर रहे हो। तो इतनी बढ़िया आवाज़ निकालती है, खट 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 खट, बहुत अच्छी निकालेगी। तो आपके बाजू वालों को भी पता चल जाएगा कि इसमें सिलाई, मतलब आपके घर में सिलाई का काम चालू हो गया है। और ये मशीन लेंगे तो ये अधिकतम साइलेंट रहती है, मतलब बहुत कम आवाज़ करती है। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल आवाज़ नहीं करती है, करती है ये मशीन मगर कम करती है ऐसा। और दूसरी बात इनकी जान लेते हैं, ये मशीन की जो सिलाई आती है बहुत अच्छी आती है, टिपदार सिलाई आती है, धागा मजबूत आता है। इसमें क्या होता है, धागा भी मजबूत नहीं आता है, कोई दम नहीं रहता है धागे में। और जैसे और एक बात कर लेते हैं, इसमें बॉबिन भरना भी ईजी आता है, इसमें बॉबिन भरना भी ईजी आता है। दोनों में तो इजी आता है, मगर इसकी जो बॉबिन अगर आप फुल करोगे तो वो ज़्यादा चलेगी और इसकी बॉबिन करोगे तो वो कम चलेगी, क्योंकि इसमें क्या होता है, बॉबिन थोड़ी छोटी आती है, इसकी बॉबिन बड़ी आती है। और रही बात पार्ट्स की, इसके पार्ट्स आपको हर जगह पे अवेलेबल मिलेंगे। हाफ राउंड के भी पार्ट्स आपको हर जगह पे अवेलेबल मिलेंगे, मगर जो हाफ राउंड के पार्ट्स है वो कोई ज़्यादा लंबे समय तक के चलते नहीं है। इस मशीन में आपको रिपेयरिंग का काम ज़्यादा ही करना पड़ेगा और याली जो मशीन है इसमें रिपेयर नहीं कराना पड़ता है। ऐसा नहीं है कि बिल्कुल भी नहीं कराना पड़ता है, मतलब बहुत कम रिपेयर कराना पड़ता है। अगर आप चार पाँच छः साल चलाओगे उसके बाद इसमें अगर कुछ काम आता है तो ठीक, नहीं तो कोई काम नहीं आता है। दो से तीन साल तक के तो शटर इतना प्यारा चलता है, जो हमारी मशीन के साथ आता है शटर, वो दो से तीन साल तक के तो कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आएंगी। बस अगर आपने सुई वगैरह तोड़ दी तो शटर घूमने की प्रॉब्लम आएगी, बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप मोटे कपड़े पे अलग सुई यूज़ करोगे तो बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं आएगी। और इसमें आप मोटा कपड़ा नहीं चला सकते हो, पतला कपड़ा नहीं चला सकते हो। एकदम पतला कपड़ा आ गया तो सिलाई कुछ इस तरीके से आ जाएगी। इसमें आप कैसा भी कपड़ा चला लो ये चल जाती है। बस इतना ही कि आपको एकदम हैवी वाला कपड़ा चला रहे हो तो उसको धीरे चलाना पड़ेगा, मगर चल जाएगी। और इसमें हैवी वाला कपड़ा चलाओगे तो टिप छोड़ेगी, प्रॉब्लम देगी। हाफ राउंड के इसमें तो प्रॉब्लम ही प्रॉब्लम रहता है। मुझे बहुत सारी कमेंट्स ऐसे आई थी जिसमें पूछा गया था कि हम हाफ राउंड मशीन ले लेते हैं, हाफ राउंड मशीन सस्ती पड़ रही है। तो सस्ती से क्या हो रहा है, दो तीन हज़ार रुपये सस्ती पड़ रही है। आप दो तीन हज़ार अगर आप अगर आप काम करना चालू करते हो तो दो तीन हज़ार रुपये कोई मायने नहीं रखते हैं, क्योंकि क्या होता है दो तीन हज़ार का तो आप चार पाँच दिन में काम कर ही लोगे। अगर आपकी मशीन अच्छी चलेगी एंड सीज़न के टाइम अच्छी चलेगी तो अच्छी बात है, और ये सीज़न के टाइम पे बिगड़ गई तो फिर रिपेयरिंग वाले के पास जाओ, उनके पास ऑलरेडी बहुत सारी मशीनें रहती है, तो वो बोलेंगे एक दो दिन लो सीज़न निकल गया इस मशीन के कारण। और ये मशीन को आप कहीं पे भी सुधारोगे, इसमें ज़्यादा खर्चा भी नहीं आता है, जल्दी सुधर जाती है। सिर्फ इसमें प्रॉब्लम आती है शटर ख़राब होने की, जो कि पाँच छः साल बाद होता है। रॉड वगैरह पाँच छः साल बाद। सिर्फ छोटे छोटे खर्चे आते हैं दाब वगैरह के, वो तो ऑलरेडी एक दो साल में हम बदल ही देते हैं, क्योंकि दाती उस पर निशान बना देती है, घेरा कर देती है। तो ये मशीन इसलिए बेस्ट रहती है। I hope आपको ये कंपैरिजन पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब।